गुल खिले गुलशन खिले और खिले गुलदस्ते, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। आज शुरू करते हैं, हम लोग आज Translation से शुरुआत करने जा रहे हैं। हमने ग्रामर से शुरुआत किया है और साथ ही साथ हम Translation को भी लेके चलेंगे। Translation और ग्रामर दोनों ही प्रकार के वीडियो हम डालेंगे और ग्रामर का हमने दो तीन वीडियो डाला और आज से हम शुरू करने जा रहे हैं साथ ही साथ Translation. सबसे पहला सवाल ये उठता है कि जब हम Translation शुरू करने जा रहे हैं तो हम जानेंगे कि आखिर Translation होता क्या है, Translation का यूज क्या है और Translation से हम क्या समझते हैं। Hindi मीडियम विद्यार्थी के लिए Translation एक ब्रह्मास्त्र का काम करता है। इसलिए ब्रह्मास्त्र का काम करता है कि जब आपको English समझ में नहीं आए तो आप Translation के जरिए यदि समझते हैं तो ज़्यादा समझ में आता है, खासतौर से Hindi मीडियम के विद्यार्थी के लिए। मैं भी Hindi मीडियम का विद्यार्थी रहा हूँ, मुझे भी English में समझ नहीं आता था ग्रामर या फिर कोई भी टॉपिक, तो मैं Translation के जरिए सीखता था और Translation के जरिए सीखने में बहुत मदद हुआ। पता नहीं चलता था, लेकिन Translation जब आप बनाते हैं पूरा ग्रामर उसी में छुपा हुआ है, कहीं भी अलग से उसमें कुछ नहीं आता है। तो आज इसीलिए हमने सोचा कि क्यों ना Translation से ही शुरुआत किया जाए। एकदम basic level से लेके चलेंगे, छोटा-छोटा चीज़ आपको समझाएंगे। और मेरा वादा है कि यदि आप इस वीडियो, वीडियो को पूरा देखते हैं तो निश्चित तौर पर आपके अंदर से जो Translation का जो भ्रम है, जो डर है, वो ख़त्म हो जाएगा। एकदम सरल और आसान भाषा में हम आपको बताएंगे कि Translation किस तरीके से एक भाषा से दूसरे भाषा में हम अनुवाद करते हैं, Hindi से English में अनुवाद करके आपको समझाएंगे। सबसे पहला सवाल आता है कि यदि आप ये वीडियो देखिएगा और उसके बाद चर्चा कीजिएगा कि आज तो बहुत बेहतरीन Translation का पढ़ाई हुआ, हमने चार पाँच या दस जो भी है Translation हमने सीखा, यदि सामने वाला व्यक्ति यह बात सुन रहा है तो उसका पहला सवाल क्या होता है जानते हैं? वो पहला सवाल यही करेगा, what is translation. यदि इस सवाल का आप अच्छे से जवाब नहीं दे पाएँ तो आप लाख पढ़े हैं, इसका कोई वैल्यू नहीं है। आप यदि उसके पहले सवाल में ही फंस गए तो फिर आपकी यहाँ पर ही काबिलियत का पता हो जाएगा कि इस बंदे में उतना दम नहीं है। एकदम हम जड़ से हर चीज़ को समझाएंगे और अपने एक आसान से भाषा में हम समझाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम English से ही शुरू करते हैं। यदि आप English पढ़ते हैं, सामने वाला व्यक्ति पूछता है क्या पढ़ाई करते हो, तो आप बोलते हैं हम English की पढ़ाई करते हैं। सबसे पहले वो पूछता है what is English. अब आप यदि यहाँ पे थोड़ा सा भी रुक गए या सकबकाने लगे, वो आदमी समझ जाएगा ना ना उतना अच्छा ये पढ़ने वाला लड़का नहीं है, इसके पास नॉलेज नहीं है। और सच कहे तो वो लोग पूछते हैं जिनके पास खुद इसका परिभाषा पता नहीं होता है। यदि आप कुछ हो दो चार लाइन English में अच्छा से बोल देते हैं वो एक्सेप्ट कर लेंगे, क्योंकि उनको खुद ही पता नहीं है। और यदि नहीं बोल पाएंगे, और उनकी सच्चाई यही होती है, कभी भी अकेला नहीं पूछते हैं, दो चार पांच आदमी के सामने पूछते हैं। तो हम उन लोगों के लिए भी तैयारी करके रहेंगे पूरी तरह से, ए से जेड तक, एकदम बेसिक से अपर लेवल तक का Translation हम सीखेंगे, ईजी वे में हम अनुवाद करेंगे Hindi से English में, साथ ही साथ हम Bhojpuri में समझाएंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यही है, English, English क्लास चालू करो, what is English, English है क्या, English ये क्या है? आप बोलेंगे English is a language, सही बात है, English एक भाषा है। चलिए English is an overseas language, English एक विदेशी भाषा है, चलिए ये भी सही है। और इसमें और दो चार लाइन यदि इसमें ऐड करते, अपने से ऐड करते जाते हैं और ये आपका अपना एक प्रकार से सेंटेंस बन जाएगा, आप कहीं भी यूज करेंगे, आप इसकी परिभाषा दे सकते हैं। अलग-अलग बहुत से परिभाषा हैं, बहुत से लाइन इसमें जोड़ सकते हैं। सिंपल है, एक मैं आपको बता रहा हूं, the beauties of English are many, being an international language is spoken by more than 2 billion people around the world. ऐसे भी आप बोल सकते हैं या कोई और भी इसकी परिभाषा आप बोल सकते हैं। English कुछ नहीं है, एक भाषा है, जैसे Hindi है, उर्दू है, संस्कृत है, वैसे ही English है। और इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि एग्जाम में इससे सवाल आते हैं और एग्जाम के साथ साथ आज का पैटर्न बना हुआ है। यदि आपको पास English का नॉलेज नहीं है तो कोई कंपनी वंपनी में भी जॉब के लिए पहले इंटरव्यू होता है, पूछता है do you know English, do you know English. भाई Hindi तो जानते हैं, English भी थोड़ा बहुत जानते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत जो जानते हैं उसका पूरी तरह से डर और भय English का आज खत्म कर देना है। चलिए English के बारे में हमने जान लिया। अब आते हैं, हमारा आज का टॉपिक है Translation. Translation आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, Translation. Translation होता क्या है? सबसे पहले what is translation, translation है क्या? Translation is something that acts like a bridge between two languages. Translation कुछ वो नहीं है। Translation क्या है जान रहे हैं? हाजीपुर और पटना के बीच में जो गांधी सेतु पुल बना हुआ है ना, वही है Translation, और कुछ वो नहीं है। वो दोनों को जो कनेक्ट करता है ना, जो पुल जो है ब्रिज, वही Translation का काम है। दो भाषा के बीच में आता है और दोनों भाषा को जोड़ देता है, इसी का नाम है Translation. इसी को तो कहते हैं Translation. इसी को अंग्रेजी में बढ़ा चढ़ा के अच्छा से बोलेंगे, translation is something that acts like a bridge between two languages. अब वाह बहुत पढ़ा है जी नहीं, इस ये, मतलब वही हुआ, Translation कुछ भी नहीं है। Translation क्या है? दो भाषा को जोड़ने का एक कड़ी का काम करता है। जैसे आपके लिए एक उदाहरण हम देते हैं यहाँ पर, आप बाजार जाते हैं, एक सेंटेंस हमने ये भी लिखा you go to market, तीसरा सेंटेंस हमने लिख दिया रउआ बाजार जात बानी। आप बाजार जाते हैं, you go to market, रउआ बाजार जात बानी, ये तीनों में क्या अंतर है? तीनों में क्या अंतर है? तीनों में कुछ वो अंतर नहीं है। एगो Hindi में है, एगो English में है, एगो Bhojpuri में है, यह अंतर है और कुछ नहीं। तीनों का मतलब वही है कि आप झोरा टांग के बाजार जा रहे हैं और कुछ भी अंतर नहीं है। यही है Translation. यदि आपको Translation वो ब्रिज बना, बनाए हुए हैं यदि तीनों भाषा के बीच में, तो आप समझ जाएंगे। अब Hindi वाला को English में बोला जाए, English वाला को Bhojpuri में बोला जाए, क्या समझ पाएगा? चीज़ एक ही है लेकिन नहीं समझ पाएगा। इसीलिए हम लोग Translation पढ़ते हैं, सीखते हैं। इसलिए सीखते हैं कि तीनों में से कोनो एगो बोला जाएगा तो आप जान जाएंगे। तीनों, तीनों जानकारी है, यदि कोई एक लाइन बोला जाए आप समझ जाएंगे। चलिए अगला देखते हैं। Translation के बाद हम शुरू करते हैं कि आखिर Translation के बाद हम इसमें पढ़ेंगे क्या।
हमको याद है कि जब हम लोग बच्चा थे, खासतौर से पाँच छः क्लास में, हम लोगों के समय और हम लोगों से पहले तो और छठा क्लास से English का शुरुआत होता था। This is a cat, that is a rat, ये पाँचवा छठा क्लास से शुरुआतें होता था। इतना लेवल हम लोगों का biharboard में मतलब English बहुत कम पढ़ाई, हम लोगों में मैथमेटिक्स एकदम बच्चे से शुरू हो जाता था। और मैथ में हमारे यहाँ का बिहार का बारूद होता है स्टूडेंट सब, हम देखे हैं और हम लोग भी पढ़े हुए हैं उन लोगों के साथ। लेकिन English हम लोगों का मेन कमजोरी क्यों होता था, बच्चा से पढ़ाने नहीं जाता था। अब बहुत सुधार हुआ है, अब में और पहले में बहुत का अंतर है, लेकिन हम सिस्टम के साथ चल रहे हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। हम, हमारा एक अलग ही तरीका होगा पढ़ाने का। कोई भी ये आप जो देख रहे हैं मार्केटिंग, ये मार्केट वाला तरीका नहीं होगा, एकदम जनरल और लोकल लैंग्वेज में समझाएंगे। और वादा है कि यदि आप वीडियो देख रहे हैं तो Translation तो बनेगा आपसे। ये वीडियो देख रहे हैं यदि आप, तो आप Translation बनेगा आपसे। ऐसा नहीं है कि आप Translation का जो डर है वो ख़त्म करेंगे हम, हमारा ये पूरी तरह से गारंटी है यहाँ पे। चलिए देखते हैं। तो हम लोग पाँचवा छठा क्लास में थे तो Translation बनाने के लिए आता था, पाँच दस नंबर का Translation आता था और हम लोग बनाते थे, बनते नहीं था, बनता नहीं था और दिक्कत होता था। तो मास्टर साहब कहते थे, अरे बुड़बक, तू जो है ना tense सीख जाओ, Translation समझ जाएगा। कहते tense समझ में नहीं आता, tense सीखने से Translation कैसे क्लियर होगा। फिर धीरे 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 अब समझ में आता था कि मास्टर साहब क्या कहते थे। जैसे चलिए एक उदाहरण लेते हैं, यहाँ पर हम देखते हैं, सबसे पहले एक उदाहरण हम लिखते हैं कि राम आम खाता है। अभी मत पूछिएगा कि राम आम काहे खाता है, अरे राम का मर्जी है, जो मन करेगा वो खाएगा। चलिए देखते हैं राम आम खाता है। इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में हम देखते हैं कि ये एक Hindi में सेंटेंस है, इसको हमको अंग्रेजी में Translation करना है। मान लीजिए ऊपर लिखा हुआ ट्रांसलेट it into English. अब देखते हैं राम आम खाता है। हम साधारण भाषा में यदि समझे कि लैंग्वेज को बदलना है तो हम राम को लिख देंगे राम, आम को लिख देंगे मैंगो, राम आम, और खाना को लिख देंगे ईट, है को लिख देंगे is. Ram mango eat is, सही है क्या? चलो ठीक है, अभी तक तो सुनते आ रहे हैं कि राम के साथ इज लगेगा, ही के साथ इज लगता है, तो इज को वहां से उठा के यहां कर देते हैं, राम is eat mango. चलो मैंगो के पहले आर्टिकल का प्रयोग कर देते हैं, सुने हैं कि मैंगो के पहले ए आर्टिकल लगता है तो वहां पर एक लगा देते हैं। राम तो एक बार में एक एक आम ना खाएगा, पांच को थोड़ी खाएगा। तो Ram is eat a mango, ये भी गलत है। अब क्या करें भाई, सब कुछ तो हमने किया, अब फिर भी सेंटेंस गलत है। मास्टर साहब कहते हैं ना ना बबुआ ये गलत है, दूसरा बना के लिए फिर से जाओ एक बार कोशिश करो, tense नहीं पढ़ा है, वही है tense. tense का मतलब है वही है कि यदि ये tense नहीं पढ़े हैं तो आप, आपने पूरा वर्ड लिखा, आपने सब कुछ लिखा, लेकिन गलत हो गया। इसी के लिए हम पढ़ेंगे tense और tense का अध्ययन करेंगे और पास पहुंचाएंगे। हमारी कोशिश यही रहेगी जितना आसान तरीका में, एकदम सरल भाषा में आपको हम जो भी चीज़ बता रहे हैं आपके, आपको, आपके दिमाग में हम घुसा दें, हमारा ये टारगेट है। यदि कुछ बोलने वक्त यदि स्लिप ऑफ टंग होता है तो उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।